नमस्कार, मेरा नाम है shivam kumar lotusway और मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ the lamb. यह एक बहुत ही जेंटल पोयम है जो कि ईश्वर की एक बहुत ही खूबसूरत संरचना पर लिखी गई है और वह संरचना है एक लैम्ब, और इस पोयम को लिखा है william Blake ने। अब हम सबसे पहले इस लेसन के टाइटल के बारे में जानेंगे, the lamb. Lamb को हिंदी में मेमना या फिर भेड़ कहा जाता है। जैसा कि आप इस फोटोग्राफ में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको भेड़ का एक छोटा प्यारा बच्चा दिखाई दे रहा है और इसे ही इंग्लिश में लैम्ब कहा जाता है। लैम्ब यानी कि मेमना मासूमियत, शुद्धता और सौम्यता का एक प्रतीक है। अक्सर कई बार ईसा मसीह को एक छोटे से मेमने को अपने हाथ में पकड़े हुए बताया जाता है और कई बार जीसस क्राइस्ट को the lamb of God भी कहा जाता है। भेड़ का बच्चा यानी कि मेमना कमज़ोर और मासूम लोगों का भी प्रतिनिधित्व करता है और ऐसा भी कहा जाता है कि भगवान कमज़ोर और असहाय लोगों का हमेशा साथ देते हैं। अब हम इस पोएम के एक्सप्लेनेशन पर आते हैं, जहां पर मैं आपको ये पोएम बेहद सरल व आसान भाषा में एक्सप्लेन करूंगा। पोएम की शुरुआत से पहले हम कुछ डिफिकल्ट वर्ड्स के बारे में जानेंगे, जैसे डोस्ट दाओ, जिसका मतलब होता है do you, यानी क्या तुम्हें। मेड का मतलब होता है घास का मैदान, टेंडर का मतलब होता है मुलायम या फिर नाजुक, और वेल्स का मतलब होता है घाटियां। Little lamb who made thee, dost thou know who made thee. In lines का मतलब होगा लिटिल लैम्ब यानी नन्हे मेमने, तुझे किसने बनाया? क्या तुझे पता है कि तुझे किसने बनाया? पोएम की पहली टू लाइंस में पोएट एक नन्हे मेमने से यह कहते हैं, मुझे पता है कि तुझे किसने बनाया, पर नन्हे मेमने क्या तू ये जानता है कि तुझे किसने बनाया? पोएम की पहली लाइंस में पोएट एक नन्हे मेमने से यह प्रश्न करते हुए दिखाई देते हैं कि तुझे किसने बनाया। एक नन्हा मेमना बहुत ही जेंटल होता है और वह अपनी ज़िंदगी में खोया होता है। तो पोएट उससे पूछते हैं कि तुझे पता है कि तुझे किसने बनाया? Gave thee life and bid thee feed, by the stream and over the mead. यानी नन्हे मेमने, क्या तुझे पता है कि तुझे ये जीवन किसने दिया और चरने के लिए कहा नदी के किनारे घास के मैदानों में। अगली लाइंस में पोएट अपने उस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, क्या तुझे पता है कि तुझे जीवन किसने दिया और चरने के लिए कहा? बकरी का बच्चा बहुत ही सीधा साधा जानवर होता है और उसका बस एक ही काम होता है, अच्छी अच्छी कोमल घास को छाट छाट कर चरना। नदी के किनारे जो घास होती है वह बहुत ही मुलायम होती है, क्योंकि उसे लगातार ताज़ा पानी और शुद्ध हवा मिलती रहती है और मेमना इस घास का बड़ा आनंद लेता रहता है। पोएट को तो ये मालूम है कि उसे इतना सुंदर जीवन किसने दिया। पोएट को यह भी मालूम है कि नदी के किनारे उसे चरने के लिए किसने कहा। Gave thee clothing of delight, softest clothing woolly bright, gave thee such a tender voice, making all the vales rejoice. यानी नन्हे मेमने, क्या तुझे पता है कि तुझे ये खुशी के वस्त्र यानी क्लोथिंग ऑफ डिलाइट किसने दिए? क्या तुझे पता है कि तुझे ये सॉफ्टेस्ट क्लोथिंग यानी कि सबसे मुलायम वस्त्र, ऊनी और उज्जवल वस्त्र तुझे किसने दिए? नन्हे मेमने, क्या तुझे ये पता है कि तुझे ये टेंडर वॉइस यानी ये मखमली आवाज़ किसने दी? यह आवाज़, यह तेरी मखमली आवाज़ जो सारी घाटियों को रिजॉइस कर देती है, आनंद से भर देती है। क्या तुझे पता है कि तुझे ये आवाज़ किसने दी? क्लोथिंग ऑफ डिलाइट से यहाँ पर यह मतलब है कि भेड़ के शरीर पर जो बहुत ही मुलायम ऊन होता है उसे यहाँ पर क्लोथिंग ऑफ डिलाइट कहा गया है। अगर आपने कभी किसी मेमने के बच्चे को उठाया है तब आप ये समझ पाएंगे कि उसका ऊन कितना मुलायम होता है। मेमने की आवाज़ भी बड़ी सौम्य और निर्मल होती है। अगर आपने कभी मेमने की आवाज़ को ध्यान से सुना हो तो आपने ये पाया होगा कि कभी भी मेमने की आवाज़ कानों में चुभती नहीं है। यह हो सकता है कि हमें किसी जानवर की आवाज़ सुनकर थोड़ा डर महसूस हो, जैसे कि शेर की आवाज़ या फिर लोमड़ी की आवाज़, लेकिन मेमने की आवाज़ सुनकर आपको ऐसा कभी भी नहीं लगेगा। मेमने की आवाज़ होती ही बड़ी सौम्य है। और अगली लाइन में पोइट एक एक्सपीरियंस की बात करते हैं जो शायद बहुत लोगों ने कभी अनुभव नहीं किया होगा। जब सभी मेमने एक झुंड में हरे भरे पहाड़ों में चरते हुए आवाज करते हैं तो पूरी घाटी में उनके मधुर मेम्यानी की आवाज सुनाई देती है। Little lamb who made thee, Dost thou know who made thee. Poem की पहली लाइंस को एक बार फिर से रिपीट किया गया है। नन्हे मेमने तुझे किसने बनाया? क्या तुझे पता है कि तुझे किसने बनाया? अब हम चलेंगे नेक्स्ट स्टेंजा पर। मीक का मतलब होता है नम्र या फिर विनम्र, और माइल्ड का मतलब होता है सौम्य या फिर सुहावना। Little lamb I will tell thee, little lamb I will tell thee, यानी नन्हे मेमने मैं तुम्हें बताऊंगा, नन्हे मेमने मैं तुम्हें बताऊंगा। पोएम के फर्स्ट स्टेंजा में पोएट प्रश्न करते हुए दिखाई देते हैं और पोएम के सेकंड स्टेंजा में पोएट खुद ही अपने प्रश्नों का जवाब देते हुए दिखाई देते हैं। पोएट नन्हे मेमने से ये कहते हैं कि मैं तुझे बताऊंगा कि तुझे किसने बनाया। He is called by thy name for he calls himself a lamb, यानी नन्हे मेमने उन्हें भी तुम्हारे नाम से बुलाया जाता है क्योंकि वह खुद को एक मेमना कहलवाना पसंद करते हैं। अब यहाँ पर ही से मतलब है जीसस क्राइस्ट से। पोएट अब नन्हे मेमने को यह बताते हैं कि ही यानी कि जीसस क्राइस्ट को भी तुम्हारे नाम से ही बुलाया जाता है क्योंकि उन्हें खुद को भी लैम कहलवाना पसंद है। आप सभी को तो ये मालूम ही होगा कि जीसस क्राइस्ट एक चरवाहे थे और कई बार उन्हें क्रिश्चियन ट्रेडिशन में उन्हें एक भेड़ के रूप में दिखाया जाता है। He is meek, he is mild, he became a little child, यानी वह विनम्र है, जीसस क्राइस्ट विनम्र है और वह कोमल है और वह एक छोटे बच्चे बन गए। इन लाइन से एक बार फिर से पोएट जीसस क्राइस्ट को एक मेमने से कंपेयर करके देख रहे हैं। जिस तरह एक मेमना विनम्र और कोमल होता है, ठीक उस तरह जीसस क्राइस्ट भी बड़े विनम्र और कोमल स्वभाव के थे। और जीसस क्राइस्ट ने धरती पर एक छोटे बच्चे के रूप में जन्म लिया था ताकि वह यह जान सके कि मनुष्य किन किन कठिनाइयों से गुजरता है और वो उन कठिनाइयों को जानकर कैसे सभी का उद्धार कर सकते हैं। I a child and thou a lamb, we are called by his name, यानी मैं एक बच्चा हूँ और तू एक मेमना है और हम दोनों को ही उनके नाम से पुकारा जाता है। पोएट इन लाइंस में खुद को एक बच्चे के रूप में देख रहे हैं। वह ये कहते हैं कि मैं एक बच्चा हूँ और तू एक मेमना है, यानी कि तू भी एक बच्चा ही है और हम दोनों को जीसस के नाम से पुकारा जाता है। अब यह तो इन लाइंस का एक लिटरल मीनिंग हो गया, लेकिन इसके पीछे पोएट का यह आशय है कि जो भी व्यक्ति विनम्र है, कोमल है, कमज़ोर है या फिर मासूम है, वह ईश्वर के परिवार का एक भाग है। जिस तरह जीसस क्राइस्ट परमात्मा के बेटे हैं, ठीक उस तरह हम सभी भी परमात्मा के बच्चे हैं, क्योंकि एक बच्चा और एक मेमना भी जीसस की तरह ही विनम्र और कोमल होते हैं और इस तरह वह भी ईश्वर के परिवार का एक भाग हैं। और इसीलिए पोइट खुद को एक बच्चे के रूप में और एक मेमने को जीसस क्राइस्ट से कंपेयर करते हुए देख रहे हैं। Little lamb God bless thee, little lamb God bless thee. यह पोएम की लास्ट लाइंस हैं। पोइट कहते हैं, नन्हे मेमने भगवान तुझे आशीर्वाद दे, नन्हे मेमने भगवान तुझे खूब आशीर्वाद दे। लास्ट लाइंस में पोइट जीसस क्राइस्ट के प्रति पूरी श्रद्धा बताते हुए कहते हैं कि भगवान तुझे खूब आशीर्वाद दे। जीसस को मानने वाला या परमात्मा को मानने वाला व्यक्ति कभी भी दूसरे के बारे में खराब नहीं सोच सकता और इसीलिए पोएट नन्हे मेमने के बारे में अच्छा सोचते हुए ये कहते हैं कि भगवान तुझे खूब आशीर्वाद दे, भगवान तुझे खूब आशीर्वाद दे। दोस्तों, ये था इस पूरी पोएम का एक्सप्लेनेशन। आशा करता हूँ कि आपको ये पोएम बड़ी आसानी से समझ में आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए। अगर आपको इस वीडियो से मदद मिली हो तो प्लीज़ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। अपने आसपास सफाई बनाए रखें और एक पेड़ ज़रूर लगाएं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।